हाय एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ मटन कोरमा की रेसिपी, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। अक्सर आप रेस्टोरेंट में मटन कोरमा खाते होंगे, वही टेस्ट अब आपको घर पे मिलने वाला है। अगर आप मेरी बताई गई रेसिपी को फॉलो करेंगे तो मेरी गारंटी है आज के बाद कभी भी रेस्टोरेंट का नहीं खाएँगे, हमेशा घर पे ही बनाएँगे। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है साढ़े सात सौ ग्राम मटन। अगर आप कम क्वांटिटी में ले रहे हैं तो मसालों की क्वांटिटी कम कर दीजिएगा। इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप दही। दही आपका खट्टा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा मटन आपका खट्टा हो जाएगा। अब मैं इसमें डालूँगी मसाले। तो एक टीस्पून यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है, एक टीस्पून मैं यहाँ पे हल्दी ऐड कर रही हूँ, एक टीस्पून लाल मिर्च, एक टीस्पून गरम मसाला और नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। ध्यान रखिएगा नमक हम बाद में भी ऐड करेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ही नमक ऐड किया है। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूँगी एक टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। मैं इसे ज़्यादा देर नहीं रखूँगी, इसे मैं ढक कर छोड़ देती हूँ 10 से 15 मिनट के लिए। अब यहाँ पे मैंने प्याज ली है, मैंने चार बड़ी साइज़ की प्याज ली थी जिसे मैंने स्लाइस करके तेल में फ्राई कर लिया है ब्राउन होने तक। तो यहाँ पे भी हमारे अनियन फ्राई हो गए हैं और अब इसका हमें पेस्ट तैयार करना है। तो बिना पानी का हमें इसे पीसना है, पानी ऐड नहीं करना है, ध्यान रखें। यहाँ पे मैंने ये देखिए पीस लिया, इसे सूखा पीसा है, पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं किया है। फ़िलहाल इसे मैं रख देती हूँ साइड में। अब यहाँ पे मैंने कुछ साबुत मसालों का इस्तेमाल किया है। दो तेज पत्ता लिया है, एक चक्री फूल लिया है, चार लौंग ली है, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, थोड़ी सी दालचीनी और कुछ काली मिर्च के दाने। आपके पास अगर जावित्री हो तो आप जावित्री भी ले सकते हैं। अब ये जो तेल है ये यूज़ किया हुआ तेल है जिसमें मैंने प्याज को फ्राई किया था, ये वही तेल है। और यहाँ पे आपको चार से पाँच बड़े चम्मच इस तेल का इस्तेमाल करना है। तो ये फ्लेवर वाला तेल है, प्याज हमने इसमें फ्राई की थी, ये वही तेल है और इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आने वाला है मटन कोरमा में। अब मैं इसमें साबुत मसाले ऐड करके फ्राई कर रही हूँ। एक मिनट के लिए आपको इसे फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए।
अब मैं इसमें ये प्याज ऐड कर दूँगी जो हमने पीस के रखी थी और इसे हमें बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी ये फ्राई की हुई है, अगर ज़्यादा पकाएँगे तो ये जल जाएगी। गैस को मैंने कम कर दिया है। अब मैं इसमें ये मैरिनेट किया हुआ मटन ऐड कर दूँगी। अब इस मटन को हमें अच्छे से भूनना है मसालों के साथ। अगर आप मसाले कम पसंद करते हैं तो कम ऐड करिएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक और ऐड कर दिया है। हाफ़ टी स्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिर्च, एक टीस्पून गरम मसाला मैंने ऐड किया है, एक टीस्पून धनिया पाउडर। Mutton korma जो होता है वो काफ़ी स्पाइसी होता है, तभी इसमें अच्छा टेस्ट आता है, पर अगर आप मसाले कम खाते हैं, कम पसंद करते हैं तो मसालों की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। अब इन, इस मटन को हम भूनते रहेंगे भूनते रहेंगे। साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी एक टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। और इसे मैं थोड़ा सा भूनूँगी जब तक कि जो मसाला है वो अच्छे से तेल ना छोड़ दे। तो इसे हम हाई फ्लेम पे भूनेंगे कम से कम सात आठ मिनट तक। अब मैं इसमें ऐड करूँगी मीट मसाला दो टेबलस्पून। अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें, इसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ा सा कलर के लिए मैं यहाँ पे एक टीस्पून के करीब देगी मिर्च ऐड करूँगी। आप कश्मीरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे काफ़ी अच्छा कलर आ जाता है। तो बिल्कुल आपको रेस्टोरेंट जैसा लगेगा देखने में। और ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में उससे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये देखिए किस तरीके से मसालों ने तेल छोड़ दिया है साइड से। तो इस तरीके से आपका मसाला अच्छे से भुन जाना चाहिए, इस तरह का कलर आना चाहिए और साइड से आपको तेल भी नज़र आना चाहिए। जब आपको तेल नज़र आने लगे इस तरह से तो इसका मतलब जो आपका मटन है वो काफ़ी अच्छे से भुन गया है। तो इसे मुझे कम से कम आठ दस मिनट लग गए हैं। अब मैं इसमें डालूँगी एक से डेढ़ गिलास पानी, जितनी आप ग्रेवी रखना चाहते हो उसके हिसाब से आपको पानी ऐड करना है। मटन में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है चिकन के हिसाब से तो मैं यहाँ पे डेढ़ गिलास के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा हम पतली ग्रेवी नहीं रखेंगे, थोड़ी सी थिक ग्रेवी मैं रखने वाली हूँ। अब मैं इसका ढक्कन लगा देती हूँ और यहाँ पे मैं इसे छः से सात सीटी लगने तक पकने दूँगी और छः सात सीटी के बाद ये बहुत अच्छे से गल जाएगा। फिर मैं आपको इसे खोल के दिखाऊँगी कि हमारा Mutton Korma कैसा तैयार हुआ है। तो यहाँ पे जो Mutton Korma है बहुत अच्छे से पक गया है, एक बार चेक कर लेते हैं। कलर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। एक बार मैं इसे दबा के चेक कर लेती हूँ। तो ये बहुत अच्छे से गल चुका है, छः सात सीटी लगती हैं और ये बहुत अच्छे से गल जाता है।
और यहाँ पे Mutton Korma रेडी हो गया। ऊपर से मैं थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दूँगी और अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया हमारा Mutton Korma तैयार हुआ है। अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो इसे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में सर्व करेंगे कि कोई खा के बता ही नहीं पाएगा कि आपने इसे घर में बनाया है, इतना टेस्टी बनता है। तो आप चावल के साथ इसे सर्व कर सकते हैं, रोटी के साथ, नान के साथ, जिसके साथ आप इसे खाना चाहें उसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगता है और मेरी गारंटी है जब आप इसे एक बार बनाएंगे तो मुझे कमेंट करके खुद बोलेंगे कि मैम वाकई बहुत बढ़िया बना। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करके लिख के ज़रूर बताइएगा। साथ ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।